हिमाचल प्रदेश में लगातार भारी बारिश का दौर जारी है कुल्लू के बाद अब चंबा के सलूनी में बादल फटने का मामला सामने आया है यहाँ पर बजोत्रा करवाल इलाके में भारी बारिश से काफी तबाही हुई है सेरी पंचायत में नाले में बार आने से दो गाडियां बही है वहीं सलूनी कॉलेज के पास भी एक बाईक और कार बही है वहीं सलूनी के डिभरो गाव में बारिश के काहर से एक रसोई घर गिर गया है राहत की बात है कि कोई जानी नुकसान नहीं हुआ है बुधवार सुबह से ही चमबा में भारी बारिश हो रही है यहां पर नदी नाले उफान पर है सलूनी के डिभरो गाव में मान सिंग नाम के शक्स की रसोई गिर गई है जमीन धसने के बाद ये रसोई घर भी जमीदोज हो गया इसी तरह सलूनी के नरोही नाला में बारिश से घराट तबाह हो गए और गाडिया मलवे में दब गई सलूनी में प्रेमनगर के पास भूस खलन से प्रेमनगर और एहनी गाव पर खत्रा मंदर आया हुआ है चमबा तीसा रोड कलहेल और चंजू नाला के पास सलाइडिंग होने के कारण सभी प्रकार की गाडियों के लिए बंद है बजोत्रा करवाल में सेरी पंचायत में बारिश और फ्लेश फ्लग से नुकसान हुआ है लिहाहन्के लिए तकके से लिए या क्या हुआ हुआ है बड़का या, बबल या क्या क्या हुआ है भर खत्रा क्या degree है झाल meter 7HA कम बड़ दर रो, हैै बड़का लुआ है झाल झाल कुल्स के लिएता है कि अबो तोपकों आधिर, शोथ रहें। जिर आधिनक खाय है जिर आधिनक कामीनिकी थाधिनमिकीनी भनोगें जिर आधिनी मेरिया तोपम जाधिनाधिन्स अभी कोड़ने मेरियी मेरियां तोपमादिने ल्तो नहीं खांगे। पानी भस आया है, वहीं